नमस्कार दोस्तों दोस्तों अभी हम लोग ये बात करने वाले हैं Pro Kabaddi के आज के पहले मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा Patna Pirates versus Jaipur Pink Panthers के बीच में। रात के आठ बजे मैच होगा और दोस्तों ये सीरीज का मैच नंबर सत्ताईस होने वाला। अभी तक का आपको अपना रिकॉर्ड बताऊं तो दोस्तों सत्ताईस में लगभग हम लोगों ने बीस मैचों में क्लीन स्वीप किया, जिसका रिजल्ट आप लोग टेलीग्राम के ऊपर जाके देख सकते हो। और दोस्तों साथ में हम लोगों ने कुछ ग्रैंड लीग भी विन किया है। सबसे पहले आप लोगों के साथ यहाँ पे मैं प्रूफ की तरफ चलता हूँ। कल भी दोस्तों हमारी ग्रैंड लीग प्रूफ यहाँ पे मिस हुई थी, लेकिन स्मॉल लीग में आप लोग देखोगे तो लगभग हमारा काफी अच्छा रिजल्ट था। ठीक है, ग्रैंड लीग की मैं बात करूँ दोस्तों तो आप लोगों को पता भी चलना चाहिए कि भाई ने ग्रैंड लीग विन की है या कराई है, तो आपको दिखना चाहिए। ठीक है, तो आप लोग जैसे टेलीग्राम के ऊपर जाओगे आपको पिन मैसेज में दोस्तों हमारी जो ग्रैंड लीग विनिंग है उसका प्रूफ दिखेगा। तो सबसे बड़ी जो ग्रैंड लीग आपको कबड्डी में दिखती है उसमें दोस्तों हमारी फर्स्ट रैंक थी। ऐसा नहीं कि सिर्फ मेरी ही फर्स्ट रैंक थी, जितने भी भाई लोगों ने खेला था ना हर किसी की दोस्तों आपको यहाँ पे फर्स्ट रैंक दिखेगी। ठीक है, ये विजन इलेवन की स्क्रीनशॉट है। देखिए दोस्तों विजन इलेवन की जो सबसे बड़ी ग्रैंड लीग है ना उसको हम लोगों ने विन किया और सेम टीम से विन किया। ठीक है, आप लोग यहाँ पे देखो दोस्तों जितनी भी ग्रैंड लीग जो है हमारे भाई लोगों ने खेली थे सेम रैंक से, हर किसी की आपको फर्स्ट रैंक देखने को मिलेगी, चाहे उसने कितने भी मेंबर्स में जो ये टीम लगाई होगी। ठीक है, तो आप लोगों को प्रूफ दोस्तों टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा। बाकी स्मॉल लीग का भी प्रूफ आप लोग हर दिन का देखते रहना दोस्तों कि हर दिन हम लोग किस तरीके की विनिंग्स जो है कबड्डी में कर रहे हैं। अभी दोस्तों इस मैच में भी हमको पूरा का पूरा क्लीन स्वीप करना, पूरी अच्छी विनिंग्स करनी है। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करेंगे दोनों टीमों के स्टार्टिंग सेवन के बारे में, एक एक प्लेयर के बारे में काफी डीपली आपको बताऊंगा किस प्लेयर का क्या पोजीशन है, किस प्लेयर का क्या स्टैट्स है, लास्ट ईयर का रिकॉर्ड किस तरीके से था दोस्तों, और कौन सा प्लेयर बनेगा आज के मैच के लिए गेम चेंजर प्लेयर। ठीक है, कुछ ऐसे प्लेयर बताऊंगा दोस्तों जो कि मेरी player to watch out list में रहेंगे, यानी कि उनका परफॉर्मेंस आज यहाँ पे हाई आने के चांसेस है। साथ में दोस्तों प्लेयर बैटल, अगर आप लोग प्लेयर बैटल देख लोगे ना तो स्मॉल लीग तो आपकी क्लीन स्वीप रहेगी रहेगी, साथ में जो ग्रैंड लीग है ना उसके ऊपर आप लोग अपना रिजल्ट देखना, अपनी जो ग्रैंड लीग की टीम बनेगी उसको आप लोग देखना कि कितनी शानदार आपकी टीम बनी। और दोस्तों आपके रैंक ग्रैंड लीग के ऊपर देखना, एक दो दिन में आपको रिजल्ट दिख जाएगा कि प्लेयर बैटल से दोस्तों क्या इंपैक्ट पड़ता है ग्रैंड लीग के ऊपर। और स्मॉल लीग में भी अपना रिजल्ट देखना आप लोग, आप लोग की जो टीम है ना और उसे काफी ज्यादा बेहतर बनेगी। ठीक है, इस चीज की गारंटी है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन फाइनल टीम फाइनल अपडेट के लिए आप लोग टेलीग्राम के ऊपर आ जाना दोस्तों। और कुछ ग्रैंड लीग की टीमें भी आपको मिलती है टेलीग्राम के ऊपर, जैसे यहाँ पे मैंने चार टीमें दी है, कल मैंने छह छह टीमें दी थी दोस्तों। तो हर दिन आपको जो है स्मॉल लीग की टीम तो मिलती ही मिलती है दोस्तों, साथ में आपको जो है देख सकते हो यहाँ पे छह ग्रैंड लीग की टीम है। इस तरीके से आपको ग्रैंड लीग की टीमें भी मिलती है और जो फाइनल मेरी स्मॉल लीग की टीम है वो भी मैं आपको यहाँ पे देता हूँ। ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स टॉप के कमेंट में है, या फिर लिंक से ज्वाइन नहीं हो पा रहे हो सर्च कर सकते हो at the rate fantasy factor. लगभग तेईस हजार दो सौ के समथिंग दोस्तों आपको यूजर मिलेंगे, यही चैनल आपको ज्वाइन करना है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे दोनों टीमों के स्टार्टिंग सेवन के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों पटना की। तो पटना का जो रिसेंट फॉर्म है फिफ्टी फिफ्टी रहा, स्टार्टिंग के दो मुकाबले जीते, लास्ट के दो मुकाबले पटना की टीम हारी है। लेकिन दोस्तों ओवरऑल देखोगे पटना का जो परफॉर्मेंस है ठीक ठाक रहा, यानी कि बहुत बड़ी हार पटना की नहीं थी, ठीक ठाक मार्जिन से दोस्तों यहाँ पे जो है पटना जो है हारी थी। ठीक है, अब बात करेंगे जयपुर की। तो जयपुर ने दोस्तों इन्होंने भी चार मुकाबले इस सीजन में खेला है, चार में से दो मुकाबले हारे, एक मुकाबला जीता, एक मुकाबला इनका टाई रहा। इनका जो दोस्तों रिसेंट फॉर्म है वो उतना अच्छा नहीं है। अगर आप लोग दोनों टीमों को यहाँ पे दोस्तों कंपेयर करते हो तो मेरी जो क्लियर विनिंग शॉट है ना वो इस इस बार दोस्तों यहाँ पे पटना के लिए जाएगी। भले जयपुर की टीम भी अच्छी है, लेकिन दोस्तों इस सीजन जो Arjun Deshwal है ना उनके दोस्तों नी पे हल्की सी इंजरी मुझे लग रही है, ठीक है, जिस तरीके से ये अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पा रहे। और दोस्तों आपको पता है कि टीम जो है जयपुर की ओवरऑल रेटिंग में डिपेंड करती है Arjun Deshwal के ऊपर। अगर Arjun Deshwal चलेंगे तो ये टीम जीतेगी, ये नहीं चलेंगे तो ये टीम हारेगी, ठीक है। तो सिंपली दोस्तों एक प्लेयर के ऊपर टीम पूरी ओवरऑल यहाँ पर डिपेंड करती है रेडिंग में। भले डिफेंस में इनके पास दोस्तों वैरायटी है, बट रेडिंग में इनके पास वैरायटी नहीं है। वैरायटी की बात कर ही रहा हूं दोस्तों, तो पटना के पास रेडिंग में वैरायटी है। इनके पास सचिन तनवर है, मंजीत दहिया है और दोस्तों एम सुधाकर है, ठीक है। तीन इनके पास वैरायटी के रेडर है, जिसमें दोस्तों सचिन तनवर इनके मेन रेडर रहेंगे जो कि राइट से रेड करते हैं। लास्ट जो मैच रहा वहां पे भी सुपर टेन बारह रेड पॉइंट है, उससे पहले चौदह चार चौदह, यानी कि हर मैच में ये बंदा चला, सिर्फ एक ही मैच ऐसा था जहां पे ये नहीं चला। बहुत तगड़ा रेडर है, आपको पता होगा दोस्तों लास्ट सीजन में बहुत अच्छे से यहाँ पे रेड करता और खासकर सुपर टैकल में बहुत अच्छे पॉइंट लेके आता। अगर आप लोग मैच देखते होंगे तो आपको ये चीज पता होगी, ठीक है। मंजीत दहिया की बात करूंगा दोस्तों, पहले ये मेन रेडर हुआ करता था हरियाणा का, लेकिन अभी दोस्तों इस सीजन ये आया है पटना में, यहाँ पे ये सपोर्टिंग रेडर के तौर पर खेल रहा। अभी तक दोस्तों इसका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं आया, लेकिन ये आप लोगों के लिए player to watch out player बन सकता, यानी कि ये ऐसा प्लेयर बन सकता ना जिसके ऊपर दोस्तों जो है आप लोग ग्रैंड लीग को भी विन कर सकते हो, ठीक है। अगर ये चला तो आपको ग्रैंड लीग भी विन करा सकता हो। तो ग्रैंड लीग खेल रहे हो, ज्यादा टीमें बना रहे हो तो एक टीम में सीधे कैप्टन ठोक लेना आप लोग मंजीत दहिया को। हरियाणा का पहले तक दोस्तों मेन रेडर हुआ करता था, ठीक है। ये भी राइट से रेड करेगा। तीसरा रेडर है दोस्तों इनके पास एम सुधाकर, जो कि इनका लेफ्ट रेडर है। और दोस्तों इसने देखो लास्ट जो कुछ मैच खेले ना, बहुत ही तगड़ा इसका परफॉर्मेंस रहा। लास्ट में सात रेड पॉइंट, इससे पहले चौदह रेड पॉइंट, इससे पहले दोस्तों चार रेड पॉइंट, एक सुपर टैकल इसका रहा। और कभी कभी बंदा ये राइट से भी रेड करता है, यानी कि दोनों साइड से बंदा रेड कर सकता। बहुत तगड़े रिफ्लेक्सेस है इसके। अगर आप लोगों ने युवा कबड्डी देखा होगा तो वहां पे दोस्तों जितने भी मैचों में ये बंदा खेला था ना, हर मैच में सुपर टेन था और हर मैच का दोस्तों एमवीपी यानी कि मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर यही बना था। तो आप लोग समझ सकते हो कितना तगड़ा ये प्लेयर होने वाला। तो इसके ऊपर भी आप लोग फोकस करना, ये भी player to watch out list में रहेगा। लेकिन अब लोग इसको जानने लग गए दोस्तों, मंजीत दहिया के और सिलेक्शन थोड़ा सा कम है, बट यहाँ पे एम सुधाकर का सिलेक्शन अब हाई हो रहा है, ठीक है। तो तीन इनके मेन रेडर हो चुके हैं पटना के, तीनों वैरायटी है, तीनों के पास दोस्तों एक स्किल है, रिफ्लेक्सेस बहुत अच्छे हैं। अब डिफेंस की बात करते हैं। डिफेंस में दोस्तों यहाँ पे साजिन चंद्रशेखर है जो कि लेफ्ट कवर से खेलेंगे। लास्ट मैच में एक एक टैकल पॉइंट है लास्ट के दो मैच में, उससे पहले जीरो स्टार्टिंग में आते ही तीन टैकल पॉइंट किया था। ये ऐसा ही प्लेयर है दोस्तों, कभी चलता है कभी नहीं चलता, तो आप लोग इसको ग्रैंड के ऊपर ही ट्राई करना। अंकित की बात करूंगा, लेफ्ट कॉर्नर से दोस्तों इसी सीजन पटना में जुड़ा है। स्टार्टिंग में तो इस बंदे ने आते ही हाई फाइव लगाया था, उसके बाद चार टैकल पॉइंट, उसके बाद जीरो एंड एक। लास्ट के दो मैचों में दोस्तों उतना अच्छा नहीं रहा, लेकिन स्टार्टिंग के दो मैचों में ये बंदा चला है, ठीक है। और जब ये चला है तब पटना की टीम ने विन भी किया है, तो दोस्तों कहीं ना कहीं अंकित का चलना जरूरी है अगर पटना को विन करना है, ठीक है। किशन दुल दोस्तों इस सीजन हर किसी को धुल रहा है, ठीक है, बहुत अच्छा जा रहा बंदे का इस सीजन। पहले दबंग दिल्ली केसी के राइट कॉर्नर हुआ करते थे, इस बार पटना के साथ जुड़े। और दोस्तों लास्ट में भी देखिए चार टैकल पॉइंट है, इससे पहले भी तीन टैकल पॉइंट, जिसमें से एक सुपर टैकल था, यानी कि यहाँ पे भी चार पॉइंट और स्टार्टिंग में दो दो टैकल पॉइंट, यानी कि सबसे कंसिस्टेंट डिफेंस में दोस्तों यही बंदा रहा जो कि हर एक मैच में चला। तो कहीं ना कहीं किशन धुल दोस्तों आप लोग का एक शानदार चॉइस इस मैच के लिए रहने वाली।
नीरज कुमार की बात करूंगा, इस बंदे ने दोस्तों राइट कवर से आते ही स्टार्टिंग के दोनों मैचों में चार चार टैकल पॉइंट किया था, ठीक है। और दोस्तों लास्ट के मैच में भी यहाँ पे दो टैकल पॉइंट है, इससे पहले जीरो। तो दोस्तों कहीं ना कहीं वो दोस्तों यहाँ पे जो कवर के प्लेयर है ना ये चेंज होते रहते हैं, ठीक है। तो इस चीज के ऊपर आप लोग कंफ्यूज मत करना, क्योंकि साजन चंद्रशेखर राइट कवर चले गए, नीरज कुमार लेफ्ट कवर चले गए, तो थोड़ा बहुत चेंजेस जो है कवर में होता रहता है टीम के अकॉर्डिंग, ठीक है। जहां पर रिक्वायरमेंट रहती है दोस्तों तो वहां पे होता रहता है, क्योंकि दोस्तों कॉर्नर हर बार चेंज होते हैं, हर सीजन में कॉर्नर चेंज होते हैं, तो उसकी वजह से जो कवर के प्लेयर है ना, जो पिछले सीजन तक लेफ्ट कवर खेला था वो इस सीजन आपको राइट कवर भी खेलता दिख सकता। तो इस तरीके से थोड़ा बहुत चेंजेस आपको टीम में हमेशा देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब जयपुर पिंक पैंथर्स की बात करूंगा दोस्तों, जैसे मैंने आपको कहा कि इनके नी पे इंजरी है Arjun Deshwal की, उस वजह से अपना हंड्रेड परसेंट यहाँ पे नहीं दे पा रहा, वरना दोस्तों ये नंबर वन रेडर बन सकता था इस सीजन का, क्योंकि कोई भी रेडर जो है स्टार्टिंग आते ही सत्रह रेड पॉइंट्स इसने किया था, इतना किसी ने नहीं किया था। आप लोग हर किसी का रेडिंग देख सकते हो, चाहे नवीन हो चाहे पवन कुमार शेरावत हो, किसी ने भी दोस्तों सत्रह रेड पॉइंट से स्टार्ट नहीं किया था, ठीक है। तो ये नंबर वन रेडर बन सकता था, बट थोड़ी सी इंजरी की वजह से दोस्तों उतना अच्छी फॉर्म में अभी है नहीं। लास्ट मैच में भी आपको याद है कि सिर्फ चार ही रेड पॉइंट इस बंदे के थे, ठीक है। यहाँ पे टैकल नहीं है, रेड पॉइंट है, सॉरी। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे इसको, अगर ये अर्जुन नहीं चलेगा तो दोस्तों कौन चलेगा इस टीम की तरफ से। लास्ट में जो चले थे भी अजीत कुमार, लेफ्ट राइट दोनों साइड से बंदा रेड करता दोस्तों, नौ रेड पॉइंट था लास्ट मैच में, ठीक है। उससे पहले लगातार स्ट्रगल कर रहा था रेडिंग में दोस्तों, बट लास्ट मैच में चला और नौ रेड पॉइंट लिया। तो मैं आपको कह रहा हूँ दोस्तों, जैसे Arjun Deshwal नहीं चलता ना, तो उस कंडीशन में यहाँ पे भी अजीत कुमार आप लोग के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। थर्ड रेडर के तौर पर दोस्तों टीम ने लास्ट मैच में खिलाया था राहुल चौधरी पोस्टर बॉय को, ये भी दोनों साइड से रेड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम रेट आप लोग देखते हो राहुल चौधरी के राइट से ही रहती है। लास्ट के दोनों मैचों में दोस्तों ये बंदा भी कुछ नहीं कर पाया, दो रेड पॉइंट एक रेड पॉइंट थे। भवानी राजपूत का अगर मौका मिलता यहाँ पे तो ये अच्छा कर सकता। लास्ट में जो एज ए सब्स्टिट्यूट के तौर पे आए थे, बट रेडिंग से कोई पॉइंट इनको नहीं मिला। लेकिन आपको पता होगा एक मैच में इन्होंने सुपर टेन भी लगाया, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है अगर Arjun Deshwal पूरी तरह से फिट नहीं है तो भवानी राजपूत को मौका मिलना चाहिए एज ए मेन रेडर का, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे डिफेंस की, तो डिफेंस में इनके पास सबसे बड़े जो प्लेयर है वो है सुनील कुमार। एक्सपीरियंस भर भर के राइट कवर से आपको पता दोस्तों बहुत तगड़ा ब्लॉक करते हैं, बहुत तगड़ी पावर यहाँ पे सुनील कुमार के ऊपर है। फिर रेजा मीर बेगेरी या फिर के एस अभिषेक में से कोई एक आपको लेफ्ट कवर में खेलता दिखेगा, दोनों को दोनों एवरेज प्लेयर है, तो ग्रैंड के ऊपर फोकस करना। साहुल कुमार राइट कॉर्नर से, ये बंदा ऐसा चलेगा तो जिस दिन आपको दोस्तों पाँच छह पॉइंट भी ला के दे सकता, नहीं चलेगा तो जीरो एक से आगे इनकी कहानी नहीं बढ़ती है। और मैक्सिमम जो फील्ड टैकल होते हैं दोस्तों वो साहुल कुमार के ही होते हैं। जिस दिन चलेगा एडवांस टैकल बहुत ज्यादा करते हैं, वैसे पावर बहुत तगड़ी लगती है मुझे इनकी, जिस तरीके से ब्लॉक करते हैं, एंकल होल्ड करते हैं, बट एक इनकी कमी है दोस्तों, ये बहुत एडवांस खेलते हैं, ठीक है। उस वजह से इनके जो फील्ड टैकल है वो काफी ज्यादा होते हैं। अगर इनके दोस्तों हाई फाइव भी लगेगा ना तो पांच टैकल होते हैं हाई फाइव के, लेकिन उसके आप लोग देखोगे छह सात इनके फील्ड टैकल भी रहेंगे, ठीक है। ये चीज रहती है साहुल कुमार के साथ। अंकुश राठी फाइनली दोस्तों कम बैक किया बंदे ने लेफ्ट कॉर्नर से, लास्ट सीजन का आपको पता टॉप डिफेंडर में से एक था दोस्तों, और हाई फाइव लगाया पहला इस सीजन का, ठीक है। पांच टैकल पॉइंट था लास्ट में, जिसमें से एक सुपर टैकल था। उससे पहले दोस्तों एक ही मैच था जहां पे दो सुपर टैकल थे, बाकी दो मैचों में जीरो जीरो, यानी कि ये बंदा परफॉर्म ही नहीं कर रहा था। लास्ट सीजन किस तरीके से चमका था दोस्तों आपको पता, जय भी जयपुर का मैच होता था, हम कैप्टन सिंपली अंकुश राठी को करते, लेकिन इस सीजन दोस्तों कैप्टन वाला गेम जो है अंकुश राठी ने नहीं खेला, बस थोड़ा सा स्लो हुए, बट दोस्तों लास्ट में जब फॉर्म में आ चुके तो बहुत ज़्यादा खुशी मुझे हो रही है कि जो अंकुश राठी है वो फॉर्म में फाइनली आ चुके हैं, ठीक है। <clears throat> बात करेंगे दोस्तों प्लेयर बैटल की। सबसे पहले बात करेंगे पटना की। तो पटना के जो दो मेन रेडर है दोस्तों वो राइट से रेड करेंगे, सचिन एंड मंजीत दहिया, दोनों मिला के लगभग सेवेंटी परसेंट रेड करेंगे राइट से। तो कहां पे जाएंगे दोस्तों, अंकुश राठी के पास, यानी कि लेफ्ट कॉर्नर पे। इनको सपोर्ट किसका मिलेगा, राइट कवर से मिलेगा सुनील कुमार का। अंकुश और सुनील की जो यहाँ पे कॉम्बिनेशन टैकल है ना वो बहुत ज्यादा भारी पड़ सकता है दोस्तों सचिन एंड यहाँ पे मंजीत दहिया के ऊपर, ठीक है। इस प्लेयर बैटल में हम लोग ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे अंकुश राठी या फिर सुनील की जोड़ी विन करेगी या फिर सचिन और मंजीत की जोड़ी विन करेगी, कोई भी विन कर सकता है दोस्तों। तो बहुत ही तगड़ा ये प्लेयर बैटल होने वाला है। तो देखते हैं दोस्तों कौन इस प्लेयर बैटल में विन करता है। मुझे लगता है दोनों जो प्लेयर है ना, चाहे रेडर हो चाहे डिफेंडर हो, एक दूसरे पर भारी पड़ने की कोशिश करेंगे। एम सुधाकर जो कि लेफ्ट से रेड करेंगे दोस्तों, वो जाएंगे राइट साइड पे, जहां पे है कौन, साहुल कुमार। तो इनके लिए दोस्तों काफी ज्यादा यहाँ पे आसान होने वाला, because Sahul काफी ज्यादा जो है एडवांस टैकल करते हैं और जिस तरीके से रिफ्लेक्सेस है एम सुधाकर के, तो काफी अच्छे पॉइंट मुझे लगता है यहाँ पे सुधाकर निकाल सकते हैं। इनको सपोर्ट भी दोस्तों किसका मिलेगा, रेजा या फिर के एस अभिषेक का, जो कि ऑलरेडी उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है। तो कहीं ना कहीं रेडिंग में पटना की तरफ से आज एडवांटेज रहेगा दोस्तों एम सुधाकर को। तो एम सुधाकर के ऊपर आप लोग आज जो है कैप्टन का दाव खेल सकते हो, ठीक है। बात करेंगे जयपुर की, तो Arjun Deshwal, भी अजीत कुमार, राहुल चौधरी, ठीक है, तीन इनके मेन रेडर है दोस्तों, जिसमें से अर्जुन इनके मेन रेडर आप लोग कह सकते हो, बाकी सपोर्टिंग रेडर है। अर्जुन जो कि राइट से रेड करेंगे, बाकी राहुल चौधरी, भी अजीत कुमार दोनों के सुनो जो है दोनों साइड से रेड करते हैं, यानी कि कहीं से भी ये लोग रेड कर सकते हैं, ठीक है। बोथ साइड रेडर होता है दोस्तों, जो कि लेफ्ट राइट दोनों साइड से रेड करते हैं, तो वही ये दोनों के दोनों रेडर है। बाकी भवानी राजपूत खेलेगा तो ये राइट रेडर है। तो दोस्तों कह सकते हो आप लोग जो जयपुर की रेड है ना लगभग सेवेंटी परसेंट के आसपास राइट से रहेगी, क्योंकि राहुल चौधरी, भी अजीत कुमार ये भी दोनों साइड से रेड करेंगे, तो राइट से भी तो इनकी रेड रहेगी, ठीक है। तो सेवेंटी परसेंट रेड कहाँ से रहेगी दोस्तों जयपुर की, वो राइट से रहेगी, तो सामने की टीम के लेफ्ट साइड पे, यानी कि अंकित विकास आज अगेन मौका रहेगा कि अच्छे यहाँ पे टैकल पॉइंट लेके आए। और अंकित को सपोर्ट किसका मिलेगा दोस्तों, राइट कवर से नीरज कुमार का सपोर्ट मिलेगा। तो अंकित और नीरज कुमार चाहे तो दोस्तों मिलकर यहाँ पे अच्छे से रोक सकते हैं यहाँ पे जयपुर की रेड को, ठीक है। साथ में दोस्तों इस तरह से किशन धुल की जो चेन टैकल आएगी वो भी काफी अच्छा आएगा, क्योंकि किशन धुल आपको पता है दोस्तों किस तरीके से जो है चेन टैकल करते हैं। और दोस्तों जो अगर ये लेफ्ट से रेड करते हैं ना भी अजीत कुमार एंड राहुल चौधरी, तो इनको जाना पड़ेगा किशन धुल के पास, जो कि बहुत ही तगड़ी फॉर्म में चल रहे हैं। तो मुझे लगता है इस प्लेयर बैटल में सिंपली किशन धुल यहाँ पे विन करने वाले हैं। और दोस्तों कहीं ना कहीं पटना के विन करने के चांस जो रहेंगे वो इनके डिफेंस के बलबूते रहेंगे, क्योंकि इनके पास डिफेंस में ना वैरायटी है, सारे के सारे डिफेंडर इनके बहुत अच्छी फॉर्म में है। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो पटना की टीम है वो इस मैच को शानदार तरीके से विन करेगी। तो दोस्तों ये रहेगा आज का प्लेयर बैटल, आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो यार एक लाइक आप लोग अब जाके कर देना, क्योंकि दोस्तों आप लोग देख रहे हो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत हम लोग कर रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो कल का ग्रैंडिंग का प्रूफ मैं आपको कह रहा था ना, कल भी हमारी ग्रैंडिंग मिस हुई थी, आप लोग यहाँ पे आके देखो सत्ताईस सौ समथिंग हमारी रैंक यहाँ पर रही थी दोस्तों, ठीक है। तो सत्ताईस सौ रैंक हमारी आई थी दोस्तों, आप लोग कह सकते हो कि लगभग आठ नौ लाख बंदों में हमारे सत्ताईस सौ रैंक तक पहुंची थी। आज कोशिश करेंगे दोस्तों अगेन हम लोग ग्रैंडिंग में काफ़ी अच्छा करें। सबसे पहले टीम को हम लोग यहाँ पे क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों टीम को मैं यहाँ पे बना रहा हूँ Sachin Tanwar, M Deswal and M Sudhakar, ये तीन मेरे रेडर रहेंगे दोस्तों, इन तीनों के साथ मैं जाऊंगा। लेकिन player to watch out list में मैंने आपको कहा कौन कहा आज, मंजीत दहिया के ऊपर आप लोग फोकस करना, ये बंदा आप लोग के लिए दोस्तों ग्रैंड लीग का गेम चेंजर प्लेयर हो सकता है, ठीक है। अगर Arjun Deshwal ना खेले तो आप लोग यहाँ पे भी अजीत कुमार के ऊपर फोकस कर सकते हो, या फिर भवानी राजपूत खेलता है तो इसके ऊपर आप लोग फोकस कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ देखते हैं आफ्टर लाइनअप की कौन खेलता है आज।
बात करेंगे दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में, ठीक है। अंकित एंड सुनील कुमार के साथ जाना, ज़्यादा आपको यहाँ पे सोचने की जरूरत नहीं है। दोनों के दोनों अपनी टीम के दोस्तों बैकबोन है डिफेंस में, दोनों को आपको लेके चलना। डिफेंस में अंकुश राठी, क्रिशन दुल दोनों तगड़ी फॉर्म में चल रहे हैं। तो आज की टीम थोड़ी सी ऐसी सी बननी है दोस्तों, जहाँ पे आप लोग कह रहे होंगे कि यार सारे के सारे तो ऐसे प्लेयर है जो कि यहाँ पे सिलेक्शन बेस पे है, लेकिन आप लोग कर सकते हो एम सुधाकर की जगह पर दोस्तों अगर आप लोग लेना चाहो तो नीरज कुमार या फिर साहुल कुमार को भी ले सकते हो, ठीक है। ये थोड़ा सा आपका आज रिस्क बनेगा, रिस्क फैक्टर दोस्तों आपको ऐसे उठाना है, ठीक है। बाकी तो मुझे दोस्तों कोई रिस्क फैक्टर यहाँ पर दिख नहीं रहा। अब यहाँ पे सीवीसी की बात करेंगे, यानी कैप्टन वाइस कैप्टन आपको किसको करना है। तो दोस्तों कैप्टन के लिए मुझे यहाँ पे सचिन तनवर बेस्ट चॉइस लग रहा है। वाइस कैप्टन दोस्तों मैं यहाँ पे करूंगा या तो अंकुश जूनियर को या फिर अंकित को या फिर दोस्तों एम सुधाकर को, ठीक है। तो ये चॉइस है दोस्तों यहाँ पे, क्योंकि पटना के विन करने के चांस ज़्यादा है तो पटना की तरफ से हम लोग सीवीसी कर रहे हैं, ठीक है। बाकी आप लोग जयपुर की तरफ से भी कर सकते हो, जैसे अर्जुन को कर सकते हो, सुनील को कर सकते हो, अंकुश को कर सकते हो, ये भी अच्छे ऑप्शन है। बाकी जो फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम के ऊपर मिलेगा तो फर्स्ट कमेंट से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।